हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप्स आप सब अच्छे होंगे। मैं बनाने जा रही हूँ आज golden colour, ठीक है? जिस golden colour के बारे में मुझे बहुत लड़कियाँ पूछती हैं, पर मैंने बहुत सारी वीडियो में इसके बारे में बताया भी है ऑलरेडी, ठीक है? आज फिर से बना रही हूँ, फिर से आप देख लो, ठीक है? ये है हमारा गोल्डन ब्राउन्स पाउडर, ये वन के जी की पैकिंग है, ठीक है? पहले तो इसका एमआरपी बहुत ठीक ठाक था, जैसे वन थाउजेंड था, अलेवन हंड्रेड अलेवन हंड्रेड था। तो अब पता नहीं कितना हो गया। मैंने उस टाइम दो बॉक्स इकट्ठे ले लिए थे, पर अब शायद ये दो हज़ार के करीब पहुंच गया है, ठीक है। और इसकी छोटी पैकिंग भी आती है, ये वाली, ये दस ग्राम नेट की आती है, ठीक है। तो इसका प्राइस मुझे याद नहीं है कितना था, इसके ऊपर ट्वेंटी थ्री रुपीज़ लिखा हुआ है, ठीक है। और मैंने अब ले लिया है ये वाला चम्मच, डेढ़ चम्मच ले लिए हैं मैंने इससे निकाल के डस्ट के, ठीक है। अभी मैं हम ये है वार्निश, ठीक है। आप क्लियर वार्निश कोई कोई भी कंपनी की हो आप वो यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बैगर की हो, वो नेरोलैक की हो, एशियन की हो, कोई भी हो कंपनी, ठीक है। बस आपने क्लियर वार्निश कहकर ले लेना है, ठीक है। अभी हम इसको ओपन करेंगे तो ये ऐसी होती है, ठीक है। शहद हनी की जैसी होती है, बस हनी थोड़ा ज़्यादा थिक होता है, ये थोड़ी सी पतली होती है। अभी मैं इसको अपने अंदाजे के हिसाब से ही डालूँगी। जैसे मैंने यहाँ डेढ़ चम्मच लिया ना, तो बस इसको मैं डबल ले लूँगी, ठीक है। अब इसको मैं ब्रश के साथ मिक्स करूँगी, ठीक है। कोई भी आप वेस्ट ब्रश लेना है ख़राब, ठीक है, जो आपका पुराना ब्रश हो वो ले लेना है आपने, ठीक है। अब जब आप मिक्स करोगे ना, देखो अभी ये पूरा थिक सा लग रहा है, मुझे लग रहा है इसमें थोड़ी सी और कमी है, ठीक है। अब मैं इसमें थोड़ा सा और डाल लूँगी, ठीक है। ये जो वार्निश है ना, वो हमारा इसको कपड़े के साथ अटैच करने का काम करता है, ठीक है। ये उस उसके साथ इसको जोड़ता है, इसलिए हम इसको डालते हैं इसमें, ओके। और अब इसको ऐसे अच्छे से मिक्स करेंगे, ठीक है। और अपनी वार्निश को भी पूरा आपने एयर टाइट रखना है, अगर ये हवा में रहेगी तो ये ख़राब हो जाएगी।
पूरा ये टाइट रखना है अपने वार्निश में। अब आप इसमें इसमें थोड़ा सा जैसे ड्रॉप के हिसाब से ये मेरे पास मिट्टी का ऑयल है। अगर आपके पास नहीं है तो आप तारपीन का ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। ऐसे मैं ढक्कन में थोड़ा सा लूँगी, ठीक है, ऐसे तो ये मैंने डाल लिया, ठीक है। ये सिर्फ इसको थोड़ा सा सेट करने के लिए है कि थोड़ा सा ये मुलायम सा हो जाए हमारा अभी, मतलब कपड़े पे थोड़ा इजी हो जाए, ठीक है। ज़्यादा नहीं हमने डालना। अगर हमें लगता है कि अभी भी थिक है तो मैं थोड़ा एक ढक्कन और डाल लूँगी, ठीक है। मतलब बिल्कुल भी जैसे मैं कलर में पानी डालती हूँ वैसे नहीं होना चाहिए कि हमारा आधा आधा ये है और आधा तेल है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये हमारा ठीक ठाक सा ही होना चाहिए कि बस स्मूथ सा हो जाए हमारा पेस्ट। और इसको थोड़ा सा हमने ज़्यादा ऐसे ऐसे करके ना मिक्स करना होता है एक दो मिनट के लिए, अच्छे से एक एक तरफ ही हमारा ब्रश घूमे, ठीक है। जिस साइड से आपने चला लिया उस साइड से ही आप इसको ऐसे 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 घुमाएंगे, ठीक है। पूरा अच्छे से मिक्स करना होता है इसको। जब आप पेंटिंग करते हो करते हो धीरे धीरे हवा के संपर्क में, में ये गाढ़ा हो जाता है, ठीक है। फिर आप साथ के साथ ऑयल यूज़ कर सकते हो, जैसे थोड़े थोड़े ड्रॉप्स ऐड करके मिक्स करके अच्छे से अपना पेस्ट बना के फिर आप पेंटिंग कर सकते हो, ठीक है। ये हमारी हैंड पेंटिंग में भी अगर आपने कोई आउटलाइनिंग वगैरह करनी है तो मैं यही यूज़ करती हूँ। इसकी मतलब शाइनिंग ज़्यादा होती है, हमारे जो फैब्रिक एक्रेलिक कलर होते हैं ना उन, उनसे ज़्यादा शाइनिंग होती है इसकी, ठीक है। और ब्लॉक पेंटिंग में भी यही यूज़ होता है, ठीक है। वार्निश पाकर ही करते हैं वो, जो ब्लॉक पेंटिंग के मास्टर कारीगर होते हैं ना वो वार्निश पाकर ही करते हैं, ठीक है। यही गोल्डन यूज़ करती हूँ मैं ज़्यादातर, ठीक है। अपनी हैंड पेंटिंग में, ब्लॉक पेंटिंग में, स्टेंसिल पेंटिंग में यही यही कलर यूज़ करती हूँ मैं, ओके। अगर हैंड पेंटिंग में मुझे कहीं भी ज़रूरत पड़ती है गोल्डन की तो मैं यही यूज़ करती हूँ। बस इसको अच्छे अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको फिर भी थोड़ा थिक लगे तो थोड़ा सा और और ऑयल ऐड कर सकते हो, ठीक है।
जैसे मैंने पेस्ट ज़्यादा बनाया है तो उसके हिसाब से थोड़ा सा मेरा ऑयल ज़्यादा जाएगा। मैंने ज़्यादा ही बना लिया, इतनी तो ज़रूरत भी नहीं थी। और ये बाद में ना बस वैसे ना आप उतना ही तैयार करो जितनी ज़रूरत हो, ठीक है। बाद में ये हवा में पड़ा रहता है ना, अगर हम ढक के भी रखते हैं तो बस दो तीन दिन ही ये ठीक रहेगा, उसके बाद ये सूख जाता है, ठीक है। चाहे आपने ढक के भी रखा है फिर भी सूख जाता है। दो तीन दिन तक आपका चल जाएगा, उसके बाद नहीं, ठीक है। बस आप उतना ही तैयार करो जितना आपको ज़रूरत है। अभी मेरा वेस्ट होगा ये, मैंने ज़्यादा बना लिया, इतनी ज़रूरत ही नहीं थी, ठीक है। ऐसे बनेगा हमारा golden colour, ओके।
हाँ, जब ये इससे जिस ब्रश के साथ आप पेंटिंग करोगे उस ब्रश को आपने ऑयल से साफ़ करना है। यही ऑयल के साथ, मिट्टी का ऑयल हो चाहे तारपीन का हो, आपने ऑयल के साथ ब्रश को साफ़ करना है, ओके। पानी के साथ ये साफ़ नहीं होगा। हम करने जा रहे हैं सिल्क पेंटिंग क्रेव के स्टफ़ पर, और उस पे उसमें जो मैं आउटलाइनिंग करूँगी, गुट्टा यूज़ करते हैं ना सिल्क पेंटिंग में, गुट्टे की जगह मैं ये golden colour यूज़ करने वाली हूँ, ओके।